हेलो नमस्ते वलकम तो मैठ अधिक्षिन रयो वीडियो महामी डिसकस गनने साँ नेपाल बैंक लिमिटेट को लेबल 6 को लागी एवडा इंपोर्टेंट टॉपिक जसको टाइटल राइको साँ हाइपोथेसिस टेस्टिंग एस महामी इंपोर्टेंट थेरिटिकल कंशेप्स वीडियो एकदम यूसफुल सा तेसे लेशला एंड समो हरनु होला विदा वेस्टिंग मस्ताइम लेस्ट गेत साटेट समय बंदा पहला हमी हैर सम्मीनिंग अभ हाइपोथेसिस हाइपोथेसिस को मीनिंग के हो it is a supposition or claim about something that is based on known facts but has not yet been proved and hence requires further investigation for confirmation हाइपोथेसिस जसलाइन नेपाली मामी परिकल्पना भन्चों है यो मनेको कुनेपनी कुराको बारेमा योट अनुमान या दावा हो जो तत्थे माथी आधारित तो हुन्च तर प्रमानित भागोचाई हुदेन रद तेसलाइ प्रमानित गर्नको लागी अन्य अनुसंदान को आवशेक्ता पर्ष आपोतेसिस को मीनिंग तब ये अनुसरी बुजनोस की हाइपोतेसिस मनेको योटा कल्पना हो अनुमान हो या क्लेम हो जसलाइ सपपयले मान देता आयका होंचन तर तेसलाइ प्रमानित गर्नको लागी अनुसंदान को आवशेक्ता पर्ष ये जब आमी भन्चाँ इस वर चन योटा हाइपोतेसिस हो आमी सपपयले योकुरा माखी विश्वास गर्दे आयका चाँ तर योकुरा पूर्ण रूपमा प्रमानित भाईसेगो जाई शाई ये सलाइ प्रमानित गर्नको लागी समय समय मा अनुसंदान कारिया हरू भय काचन ते अनुसंदान कारिया ने हाईपोतेसिस टेस्टिंग होएता ओके नेक्स्ट मामें येर साँ टाइपस अफ हाईपोतेसिस हाईपोतेसिस कती किसिम का हुंसन विशेश गर्र हाईपोतेसिस दुई प्रकार का हुंसन सबसे पहलो हाईपोतेसिस ला भनिन सन नल हाईपोतेसिस फिस्स पॉईंट माई इस दो डिफोल्ड है पोथेस्ट भननाले जसते थोामे नोख भ॥ेंट भी ऐसको लितो भ॥ेयर का कमील सखसरी अब्रे महतनी स्मसती अरुशंग आए पैरमेटर मागरबाव товर ल्थे ौप॓लेसं यॉखनो प notreय वनाली असा नहींma हनाले । पहले देखीने सब पहले मानिर एको कुरा बने रबुजनु शायना जसने माननो साइनीज मान्च यहरो होचा हुँचन बनने कुरा एसरी बिगत धेरे समय देखी मानि दे आया को जुन कुरा हुँच तेसला आमी नौल हाइपोथेसिस बनने रबनने गर्शू त़र्द पॉइंट माशर, इसको खंडन गर्श या बिरोद गर्श न Ins cha, इसको अवने वाइपोथेसिस बनने टवरल्सनु आपोथेसिस बनने भो हुआ उन्स्या पुराइपोथेसिस बनने रबनने गर्श H0 symbol द्वारा लेखिन्छ, Null को यह उटा अर्थ 0 बनी हुँँँँछ, तेसले यानि रामी H0 को symbol बनायरा लेखने गर्शाँ Next मा, it is commonly defined by using the equality sign, यो Null hypothesis लेखने बेला मा, equality sign को प्रयोग कर्याँच तेसले यानि हामी hypothesis of no difference बने रामने गर्शाँ, यानि मेन को प्रयोग कर्याँच लेखने को लेखने लेखने को लागे दर दोसर मा, alternative hypothesis, first point मा, it is the hypothesis that is contrary to the null hypothesis, यो योटा इसतो हाइपोतेस हो, जो null hypothesis को against मा लेखिन चा जसते तपहाईले कुने बने कुरा इको खंडन गर्नू परेवने, केका आधार मा खंडन गरदेगोन सो, त्यो आधार बनी बताउनू परनी परने होन सो, तैयी आधार बनी को केहो, alternative hypothesis सो जस्ते माननू CBS Central Bureau of Statistics ले एवटा information पब्लिस गर्यों की नेपाल मा बसने संपूर्ण बेक्ती ओरको per capita income जुन्छा त्यो डॉलर 12 से पुगे को सं 2018 सम्म अबा हामी यो कुरालाई जासना चाहांचों के Central Bureau of Statistics ले प्रस्तूत गरेको जुन्यों information चो यो सई होकी है ना बनने कुरा सो यो हामरो default assumption बहो यला हमी null hypothesis बनेर बनने कर सो सपपई बेक्ती ओरको average income मने को mu बरावर $200 यो हामरो initial assumption बहो अब सपोज मानूस तपाई योटा researcher हो अनू संदान करता हो तपाईला के लाग्सा बननेर यो जानकारी गलत सा नेपाल मा रहेका बेक्ती ओरको per capita income 12 से डॉलर ब लेकनूंचा रब्भी बिनन टेकनीक सरू लगायारा तबाई ये सलाइट टेस्ट गरनूंचा इदा सो नॉल हाइपोथेसिस को अगेंस्ट मा लेखे को जुन हाइपोथेसिस हुनचा तेसला हामी alternative hypothesis बनेर बनने गर साहूं सेकेंड मा इट इस दा हाइपोथेसिस दाट दे रिसर्चर इस ट्राइं टॉब बनने साहिकुरा हो alternative hypothesis लाई हमेशा researcher ले प्रूब गरना चाहां सा किनवनी यो उसको आपनो एजम्शनो null hypothesis मा केथियो null hypothesis लाई researcher ले डिस्प्रूब गरना चाहां साहित third मा it is also referred to as research hypothesis यो alternative hypothesis लाई research hypothesis बनी बनिन्चा किनवनी यो अनुसंदान मा आधारी तुन्चा एसलाई अनुसंदान करताले अनुसंदान गरेरने पुष्टी गरनु पर्षा योकुने मन्ने तामा आधारी तुदैना next मा it is denoted by the symbol HA और H1 जसरी null लाई H0 लेहिंच alternative लाई HA या H1 बनने symbol दोराई डिनोट गरिंच next मा it is accepted when null hypothesis is rejected and vice versa जब null hypothesis लाई reject गरिंच ते तिहरा alternative लाई हामी accept गरशो रजब null hypothesis लाई accept गरिंच ते तिहरा alternative automatically reject गरिंच next मा it is commonly defined by using the inequality sign जसते not equal to less or greater जसरी null hypothesis लेहिंच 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 next मा null and alternative hypothesis are mathematically opposites null or alternative hypothesis हरू एक अरका का बिपरित हुँचन या यवड़े example लेखे गुश अगाड़ी जसरी हामले लेहिंगा थियो mu equals to $400 यानि रस ते कुरा को खंडन गरदे mu not equals to $400 यो पनी alternative हुना सक्थे mu less than $400 यो पनी हुना सक्षा mu greater than $400 यो तिन्ता मंदे कुनी पनी तवाई लेहिंच टेस्ट गरण शकना हुँच अज एन alternative hypothesis जैता अब याने रताब यवड़ा सिंपल एक्जाम्पल हेरनुस यो दियेको कोईशन मा हामले नौलर अल्टरनेटिब हाइपोथेशिस कसरे लेखनु पर सा It is believed that Believed that को मतलब हुन सा पुरानों बिगत देखीन यो चलन चली आयेको सा विश्वास गरी एको सा That a machine cuts cheese blocks that are on average 12 kg यो टा मशीन राखेगो सा यो मशीन वट पनीर को टुक्रा हरू काटीन सा हरेक टुक्रा को बजन आउसत रुबमा 12 kg हुन सा बनने विश्वास पहले देखी चली आयेको सा A worker claims that the machine after recalibration no longer cuts 12 kg blocks right H0 and HA यो टा worker ले चाई के दावा गर्यों बन्दा है त्यों मशीन को recalibration गरी सागी पसी मतलब त्यों मशीन लाए maintenance गरी सागी पसी त्यसमा के सुधार गरी सागी पसी अब चाई त्यों मशीन ले 12 kg पनीर को टुक्रा चाई काड़ दैना त्यसको नौल रो अल्टरनेटिव हाईपोतेसिस के हुँँँछ? अब हामले अगीने मने नौल हाईपोतेसिस मा त्यों के लेखनूँँछ? चरेंटली एकसेप्टेड वैल्यो जुँँछ? त्यला ये त्यों लेखनूँँछ? यो क्वेशन को नौल हाईपोतेसिस बहुँँँँबराबर 2L केजी ये किना मने पहले देखी को विश्वास केच बन्दा हैरी त्यों मशीन ले अउसत रोप मा 12 किलो को पनीर को टुक्रा काड़ चा यो वह हामरो नौल हाईपोतेसिस अल्रेड़ी इस्टाबलिस्ट बिलीफ है अब यो कुरालाई खंडन गर देई वर्कर को क्लेम हामी लेखसों एज अन अल्टरनेटिव हाईपोतेसिस वर्कर को क्लेम केचा बनाईए मशीन ले अब चाई 12 किलो पनीर को टुक्रा काड़ देई न कम हुँचा की बेशी हुँचा त्यो बनेगो चाई न तरा काड़ देई न उसलाई लागस योगरा उसले आपनो हाईपोतेसिस बनायाको चा यो कुरा को खंडनन गर देई कि म्यू not equals to 12 kg उसलाई के लागस अब चाई अब चाई आवरेज वेट बार किलो चाई चाई न यो बयो अल्टनेटिव हाइपोतेसिस साइदर लवाम येर सो steps involved in hypothesis testing hypothesis testing मा के के steps रुरहे का हुंचा so hypothesis testing बनेगो चाई के हो बनायरी it is a statistical method of testing an assumption or hypothesis about the population parameter like mean, proportion, variance, etc. on the basis of sample statistics हामिसंगे योटा population हुंच यो population को कुने योटा निस्सित पारामिटर होला जस्ते यसको mean उनसक्ष, proportion उनसक्ष, variance उनसक्ष त्यो सईयो की गलत हो बने assumption चुनूंच तेलाई जासन को लागी हामि योटा sample लिन्स हूं या एक बन्दा बड़ी sample अरू लिन्स हूं रद त्यो sample को आधार मतबाई के गरनूंच बन्दा हेरी त्यो assumption लाइट test गरनूंच सो तेई कुराला हामि hypothesis testing बन्स हूं इस तेस्टिंग बन्स हूं इस तेस्टिंग उफ असंप्शन अबाउट पोपुलेशन पारामिटर विद अहल्प अब सैंपल स्टाटिस्टिक्स रोईस मा केके स्टेप सरों इन्वाल्ड भाय का हुंच उन्च सबसे पहिलो इस्टेप हुंच सबसे पहिला तबाई एच नॉट रा एच वन डिफाइन गरनूंच हर एक प्रोब्लम को स्टेप टू मा identify the type of test तेस्पसी तबाई identify गरनूंच कुन किसिम को टेस्ट लगाउनी one-tailed लगाउनी या two-tailed लगाउनी येदी तबाईले alternative hypothesis लाई less या greater भनेर define गरनू भाहसा वने तबाई one-tailed test लगाउनु हुंच येदी तबाईले alternative hypothesis लाई not equals to भनेर define गरनू भाहसा वने तबाई two-tailed test लगाउनु हुंच स्टेप थ्री मा calculate value of test statistic using appropriate formula test पसी हामी alternative hypothesis लाई जासन को लागी test statistic निकालशों निशित शुत्र लगायर अलग-अलग formula हरुनशन येशको step four मा obtain value of test statistic from statistical table at given level of significance हामी संग statistical tables अरुने गर्षन z table, t table, f table अलग-अलग varieties का statistical table हुनशन जुन table उप्यूगत सा, त्यो table हामी हेर साँ रथ त्यो table वड़ अपनी हामी येवटा test statistic को value निकालेर ल्याउं साँ एक value हामी formula द्वारा निकाल साँ step three मा, एक value हामी table द्वारा हेरे रल्याउं साँ step five मा हामी के गर साँ, त्यों दुईटा value को comparison गरीं सा, कुन दुईटा value, येवटा calculated value जो formula द्वारा निकालें को सा, येवटा tabulated value जो table द्वारा निकालें को सा, कसरी comparison गरीं सा if calculated value मतलब formula द्वारा आया को value is less than the tabulated value, table द्वारा आया को value द्वारा काम सा बने, येशले हाम लाग के conclusion लेकना लगाऊ सा null hypothesis is accepted, null hypothesis चोही हो, null hypothesis मा लेखे को assumption लाई, चोही मानननू परसा हामले येदी एस्तो केस आयो हुने इद सेकेंड मा इफ क्याल्कुलेटेड वैल्य अप्टेस स्टाटिस्टिक इज मोर दैन येदी बड़ी आय रहेको सा फॉर्मला वाट त्यो केस मा नौल हाइपोतेसिस रिजेक्ट हुन्छ नौल हाइपोतेसिस रिजेक्ट हुनू को मतलव हामरो अल्टरनेटिव हाइपोतेसिस की हुन्छ त्यो बेलामा सही मानिन्छ या एक्सेप्ट हुन्छ येदी इनकेस बराबर आय हाले बने त्यो डिपेंड गर्ष है रिसेर्चर अर्रले के गर्ष हावने र उसले चाहाएपोची एक्सेप्ट पनी गर्न सक्ष नल् लाय र उसले चाहाएपोची रिजेक्ट पनी गर्न सक्ष त्यो बेलामा जैन्रली No안 को अवस्तावन शाईत अब आमेर सो, Errors in Hypothesis Testing Hypothesis Testing गरने बेला मा के कस्ता प्रकार का Error हरो आउनो सक्षन दूई किसिम को Error जेनरली Hypothesis Testing मा एक्जिस्ट गर सा एको Type 1 Error र एको Type 2 Error Type 1 Error को मतलब Error which occurs when we reject a true null hypothesis मानमस्तपाईले कुने योटा Null Hypothesis Create गरनो भासा यो Null Hypothesis मा कुने योटाख चीज लेखे गोशा, स्टेटमेंट लेखे गोशा यो स्टेटमेंट माननू सही थियो अरे तरो तपाईले गरेको क्यालकुलेशन को आधार मा के गरनू परे बन्दाएरी यो सही भाको Null Hypothesis लाइपनी येदी हमले reject गरनू परे बने त्यो अवस्ताला बन्नी गरिएंचा Type 1 Error So Type 1 Error को मतलब Error which is committed when we reject a true Null Hypothesis Type 2 Error को मतलब हुँँचा Error which occurs when we accept a false Null Hypothesis माननूस कुने योटा Null Hypothesis सह यो आमले लेखे योटाई स्टेटमेंट लेखे यो चाही गलत हो रे तरह तपाईले गरेको क्यालकुलेशन को आधार मा येदी एसला हमले सही माननू परने इस्तिती आया वने तेला वन्नी गरिएंचा Type 2 Error गलत चीजलाई accept गरनू परे वने Type 2 Error सही चीजलाई reject गरनू परे वने Type 1 Error अब आमी अर्षाँ Level of Significance बने को चाही के हो Hypothesis Testing मा ये वटा Main Component हो Level of Significance बने को एक तमी Simple सह जस अईले बरकर हमले चरशा गरे हूँ Type 1 Error को Type 1 Error यो Type 1 Error को मतलब हुन्छा सही या Correct Null Hypothesis लाई reject गरने Error ये Type 1 Error को जुन Probability हुन्छा तेसला हमी Level of Significance बन्छाँ Just Like Alpha बने Symbol दोरा दिनोट गरिंछा यान एर तेही कुरा लेखे गुछा येरन सपनुछा The Level of Significance is defined as the Probability of Rejecting a Null Hypothesis by a Test when it is really true It is denoted as Alpha कुनी बनी True Null Hypothesis लाई Reject गरने जुन Probability हुन्छा तेसला हमी Level of Significance बनेर बनना सक्छाँ एसला हमालफा बने Symbol दोरा दिनोट गरिंछा Most Common Level of Significance is 5% सबसे Commonly जुन Level of Significance ब्रयोक गरिंछा तेवा 5% 5% मन्दा बाहेक औरुपनी यूज उन्छा जस्ताई 1% 10% तरब विशेश गरेरा जाई 5% Level of Significance मा टेस्टिंग गरिंछा एसको मीनिंग के उन्छा बन्दा एरी तपाई बट एरर होने संभावना Hypothesis Testing मा गल्ती होने संभावना True Null Hypothesis लाई Reset गरने संभावना चाई 5% बनना को जेगवाईता यो आमरो एरर को मार्जिन बयो बनेर बुजनूस लब आमी एरन्दे संभावना Types of Hypothesis Test in Statistics Statistics मा के कस्ता प्रकार का Hypothesis Test अरू गरिंचन पोहले वाला सामिसंगा Z-Test यो Z-Test तबाई को यूजन सा 2 वटा ग्रूप सारू Maximum 2 वटा ग्रूप सम्मा को Mean र प्रपोर्चन अरू टेस्ट गरना को लागी In Case of Large Sample Size येदी Sample Size Large अरू ग्रेटर और इक्वल टू 30 अरू बने हमी Z-Test को प्रयोग गर्शाँ दोसरो मा अरू T-Test यो बनी Mean को टेस्टिंग को लागी प्रयोग उन्चा Maximum 2 वटा ग्रूप को तर यो चाई Small Sample Size वाला केस मा प्रयोग गरिंचा मतलब येदी हामरो Sample Size लेस देन 30 अरू 30 अरू येस को साथ है यो correlation को significance टेस्टिंग को लागी प्रयोग उन्चा थार्ड माचा हामी संगा F-Test यो F-Test चाई 2 योटा population को या 2 योटा ग्रूप को variance से सरू टेस्टिंग को लागी प्रयोग उन्चा तेसे ले एसला हामी variance ratio टेस्ट पनी पहन्चा नेक्स्ट माचा ANOVA Analysis of Variance यो ANOVA टेस्ट चाई 3 या त्योटा बड़ी ग्रूप सरू को mean हरू टेस्टिंग को लागी उन्चा रा अन्तिमा सामिसंगा काई square टेस्ट यो चाई Categorical Variable सरू 20 को असोशेशन टेस्टिंग को लागी प्रयोग उन्चा Categorical Variable मनना ले तेस्टो वेरिबल जसले कुनी Category बुझाओ उन्चा जस्ते माननो सामिसंगा यानि रजेंडर बनने चा यो जेंडर बनने को योटा Categorical Variable हो इसको value male, female चा तेसेगर रहा एता पट्टिंग हामले Academic Qualification लेख्यों Academic Qualification पनी योटा Categorical Variable हो मननो सेसमा तपाइसंगा प्लस टू चा, बैसलर चा, मास्टर चा यो Academic Qualification बुझा अब हामी चेक गरना चाहांस हो Academic Qualification रजेंडर बीच मा कुने संबंद या Association चाह की चाहे न सो Categorical Variable बीच को Association या Relationship चेक गरना को लागी हामी Chi-Square टेस्ट को प्रयोग गरशां यो Chi-Square लाई यो सिंबल दोरा denote गरने गरिन चाहेता रवो अंतिम्मा आमी यर्शां Importance of Hypothesis Testing Hypothesis Testing किनो उपयोगी सा Polo Point मा It helps us to test if something really happened or if a theory is true कुने theory साची के सही हो रग कुने घटना वास्तम्मा घटे गो थी हो जसलाई आजसम्मा हमले accept गरदे आयका चाहूं तेव कुरालाई टेस्टिंग गरना को लागी Hypothesis Testing उपयोगी सा Next मा It helps us determine if one variable really predicts another कुने युटा variable ले साच्छे के औरको variable को अनुमान लगाऊना मा सायता गर्चा वाग गर्दे न यो थेवरी लाए बनी टेस्ट गरना को लागी Hypothesis Testing प्रयोग उन्षा एसको मतलब हुन्षा Regression Analysis मा पनी Hypothesis Testing को प्रयोग उन्षा बनेर बनना कोजेग Third मा It is applicable in the fields of business, economics, scientific research, medical field to test various theories and assumptions Business मा, economics मा, scientific research मा, business गर्र यूज़ उन्षा Medical field मा पनी यूज़ उन्षा कुने पनी नया खोज, अनु संदान, medicine पत्ता लगाऊनू परेवने तेसको बारे मा धेरे रिसार्च गरिन्षा Hypothesis अरु formulation गरिन्षा येदी सपपई टेस्ट मा पास भएवने मात्रो त्यो गुरालाई market मा ल्याइन सेत लो यू वीडियो मा एती नी होप एसमा तबाईले Hypothesis टेस्टिंगो बारे मा रमरुजान कारी पाऊनु भएको अला येदी यू वीडियो मन परेगो समने ये लाइक रशेर पक्के पनी गरनु स्रम येरो YouTube चैनल मात अडिक्शन लाइ सब्स्राइब गरना साय ना भुलनु वाला मैस्ते यूस्फुल वीडियो सतपाई गो लागे लेरो ताम आवदे गरने सू अईले गो लागे पीदाउंसू चैनल झाट वर वर सिन लाट वीडियो बीडियो चैनल